हाई आज मैं बना रहाँ पनीर भूजी जिसके लिए हमें चाहिए 300 ग्राम्स पनीर यानि कि कॉटेज चीज जो मैंने तोड़ लिया है क्रमबल टेक्शर में बिल्कुल भी मैश नहीं करना है इसे और हमें चाहिए 2 मीडियम साइज चॉप टोमेटो 20 ग्राम्स चॉप कैपसि फ्लेम को रखेंगे मीडियम और कडाय में डालेंगे 3 टेविल स्पून ओयल एक टीस्पून जीरा फोर पीस अब क्लोब्स टू पीस अब कार्डमम फाइप पीस अफ होल ब्लैक पेपर वन पीस अब सिनिमन और अभी इसको हम लोग 2 मीड के लिए पका लेंगे अभी हमें आड करना है ओनियन सबसे पहले और इसको अच्छा से हम लोग कर लेंगे स्टार प्लीज सस्क्राइब तो मैं चैनल अभी आड करेंगे हम लोग गार्ली आड करेंगे चिंजर आड कर लेंगे चिली अभी अच्छा से इसको मिक्स कर लेना है अभी हमें आड करना है Saled, एक टीगिस पुन, एक कशमीर ही चिली पौउडर ख़ुं इसको अच्छा से कर लेंगे स्टर हर अभी हमें एड़ करना है टॉमेंटो add capsicum, इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे और फोर मीड्स के लिए इसको कुख करेंगे, हमारा flame कर देंगे high, अभी हमें एट करना है थोड़ा पानी, लगभग आधा कप, अभी हमें इसको कुख करना है जब तक हमारे टोमेटो सॉप ने हो जाता, अभी एट करेंगे करमबल और इसको अच्छा से कर लेंगे mix अभी हमें add करने half teaspoon sugar अच्छा से कर लेंगे इसको mix अभी हमें add करने थोड़ा सा पानी around half cup अभी हमें add करने two pinch up का सूरी में थी कर लेंगे इसको अच्छा से mix प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल अट लास्ट हमें add करने 10 ग्राम बटर अब घी भी add कर सकते हो mix it properly यह हो चुका है अभी flame को करेंगे हम लोग बंद इसको करमा गरम भी serve कीजिएगा बहुत ही अच्छा लगता है रोटी के साथ या फिर पराठा के साथ इसको उपर मैंने add किया है थोड़ जूलियंस ऑफ जिंजर और grated फ्रेश पनीर गानिश के लिए अगर आप गानिश नहीं करना चाते हो तो यह वाला पार्ट आप इसकीप कर सकते हो प्लीज ट्राइ कीजेगा इसको घर पे आप देख सकते हो कितना सुन्दर लग रहा है देखने में और खाने में भी लाजबाब होता है थैंक यू फोर वाचिंग टेक केर